नमस्कार, मैं हूं रोशन कुमार और आप देख रहे हैं लाइव बुद्धा। इस वक्त हम पावापुरी हॉस्पिटल में आए हुए हैं और मेरे पीछे जो देख सकते हैं ये तीन लोग हैं। एक आम सी लड़ाई में इन तीन लोगों को है जो कि मारकर सर फाड़ दिया गया, किसी का हाथ है जो कि फ्रैक्चर हो गया है। अब इन्हीं लोगों से हम जानने की प्रयास करते हैं कि आखिर क्या वजह है, क्यों जो है इन लोगों को साथ इस तरह का जो बिहेव किया गया, इतना मारपीट किया गया है, जो दबंगई किया जा रहा है और ये घटना Bihar शरीफ का है। तो इन लोग से ही हम जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर क्या वजह है कि जो इन लोगों को इस तरह से मारपीट किया गया। क्या नाम है आपका?
हाँ सुधा देवी।
किस लिए आप लोग को मारा गया?
अरे हम लोग घर में बैठे हुए थे।
हम्म।
अब पीछे लड़ाई हो रहा था, ऐसा ही कूड़ा फेंकने के कारण मैंने हो रहा था, उसी का घर में शादी था।
हम्म।
खाली बोलने ई बोलने ई निकल गए अपने बोलने के लिए कि बाबू काहे ला लड़ाई कर रहा है, जे अब शांत हो जाओ, जे सब अलग अलग हो जाओ। उनको बोले कि आप चुप रहिए ना, बस वो बोलेगा रे बोलेगा रे, पूरा गाड़ी देना स्टार्ट कर दिया। उसका बेटा है बंटी कुमार और विकास है और उनका मम्मी थी।
हम्म।
दोनों मारने में वो स्टूडेंट बसैले है लड़का लोग का, वो सब विकास है जो पूरा लड़का के लेके चला है नीचे, पूरा रड ले ले हुए था।
तो मारने में कौन कौन लोग थे?
हम लोग निहत्था थे, कुछ भी नहीं था मेरे हम लोग के हाथ में। मारना जो शुरू करने लगा तो हम भी दौड़ गए भाई कि भाई एक भाई ऐसे कैसे मारे लगा, बातें बातें में मारना शुरू कर दिया। और मारे लगा जो एकदम हौक दिया इतने में। मेरा बच्चा आया, उसको भी ऐसा मारा कि हाथ उसका नहीं नहीं, कभी हम लोग से, हम पीछे से हम लोग का कोई मतलब भी नहीं है।
पहले से भी कोई लड़ाई झगड़ा था?
खाली जिस से बोलने के कारण इतना कर दिया हम लोग को। वो औरत ऐसे भी एकदम पूरा दबंग है। दो पंद्रह बीस दिन पहले एक आदमी का और उसे किया, घर चढ़ के उसको किया, समझे ना। उसको से भी का का हुआ भगवान जाने, नहीं जानते हैं।
मारने में कितने लोग थे?
मारने में कम से कम पाँच छः आदमी था भी, और लॉज वाला लड़कन सब था, सब
अच्छा।
सब मिला के दस बारह आदमी।
दस बारह आदमी होगा।
उनके घर में जो कि है रेंट लगाए हुए हैं और स्टूडेंट लोग वहाँ रहते हैं और वो लोग भी कहीं ना कहीं इस घटना में शामिल हैं, वो लोग पढ़ने आते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम पारसनाथ है।
बताइए क्या वजह है, आखिर क्यों झगड़ा किया गया?
वजह यही है कि आपस में अगल बगल वाला झंझट कर रहे थे और छुड़ाने के क्रम में है जो कि उसको बच बचाव करने के क्रम में वो बिना पूछे माते लाठी चलाने लगा और चैन उन जो था मेरी मेरी पत्नी का सबका
हम्म।
पूरा एकदम एकदम पूरा नोच चोच दिए।
खींच खाच लिया सब। जो भी था हाथ का अंगूठी उंगूठी जो था सब खींच खाच लिया और फटाफट मारने लगा। मार उर के वो लोग ये कहने लगा कि साला ये लोग हरिजन है, मारो ये सबको।
हम्म। अच्छा, जाति सूचक शब्द भी बोला,
हाँ, बोला साला हरिजन है, मारो साला ये सबको।
दबंगई करता है वहाँ।
दबंगई करता है। आए दिन वहाँ पर ही तीन चार घर में और भी केस मुकदमा चल रहा है वो सब का।
हम्म।
बगल वाले घर धर्मेंद्र के यहाँ से भी उसका केस मुकदमा चल रहा है। और बगल अगल जितना भी एक ठो और अभी एक ठो मारपीट किया था डेढ़ एक महीना पहले, उसका ही बेटा का मार के मार के हाथ गोड़ तोड़ दिया था, तो उससे बीस हज़ार रुपये दे के उससे मैनेज किया वो।
अच्छा, मतलब झगड़ा दो लोगों में हो रहा था तो आप लोग समझाने गए थे।
हाँ झगड़ा दो लोग में हो रहा था, हम सिर्फ़ समझाने गए थे कि समझा देते काहे कि लड़ रहा है, लेकिन उसको छोड़ के ये सब हम में लटक गया और लटकने के बाद मेरे साथ है जो कि इस तरह का हरकत किया, हमको ही मारा, मेरी पत्नी को मारा, मेरा बेटा छुड़ाने के लिए आया तो उसको भी एक एक दो रट चलाया जिससे मेरा बेटा का हाथ फ्रैक्चर हो गया।
हम्म। अच्छा। एफआईआर करवाए हैं?
एफआईआर करवाया।
क्या गिरफ्तारी हुआ किसी का?
नहीं, अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई। पुलिस जाती है घूम के चलाती है, पुलिस जाती है घूम के चलाती है, गिरफ्तारी किसी का कुछ नहीं हुआ।
हाँ क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम रॉकी कुमार है।
हम्म। आखिर ये झगड़ा किस तरह से हुआ, क्यों हुआ, क्या वजह?
झगड़ा सर दोनों परिवार दोनों लोगों के बीच में सम, समझाने का प्रयास चल रहा था दोनों सिर्फ बोल एक दूसरे से बोलचाल में भाषा चल रही थी।
अच्छा।
लेकिन वो अपने घर में पूरा रेंटर बसाए हुए हैं सब लाठी डंडा और लोहे का रॉड लेके आ गए।
हम्म। हम्म हम्म।
और समझाने के क्रम में वो लोग बोला अरे समझाता क्या मारो? हम बीच में हटाने के क्रम में हम मम्मी को चोट लगा पापा को चोट मेरा हाथ फ्रैक्चर हो गया सर और सर पे गहरा चोट है। सिर्फ समझाने के लिए वो इससे पहले भी जब भी कभी लड़ाई होता है तो पूरा घर का पूरा रेंटर लेके निकल जाता है लॉज बसाए हुए हैं सब लाठी डंडा लेके निकल जाता है मार पीट के चला आता है। आज तक उस पर कोई कार्रवाई नहीं हो रहा है उस पर अभी भी अभी भी जाते हैं बोलते हैं कि घर पे कोई नहीं है घूम के वापस आ रहे हैं।
पुलिस वाले कुछ नहीं कर रहे हैं।
अभी तक कोई गिरफ्तारी नहीं हुई है उस लोगों की।
क्या चाहते हैं आप लोग?
सर उन लोगों की गिरफ्तारी हो उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए।
तो आप लोग सोच सकते हैं कि नालंदा पुलिस का जो हाल है वो किस तरह का है। ये लोग एफआईआर दर्ज करवा दिए हैं और पहले भी उस तरह का मामला है जो आरोपी है उनके ऊपर लगता आ रहा है, लेकिन इसके बावजूद अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुआ है। और साथ में जो वहाँ पे पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं जो उनके घर में रहते हैं, उन लोगों को भी कहना चाहते हैं कि आप लोग अपना करियर बनाए आए हैं और इस तरह का अगर आप हरकत करते हैं तो कहीं ना कहीं ये आपके लिए नुकसानदेह होगा और आपका जो है करियर वो चौपट होगा। और इस तरह का जो जगह है कहीं ना कहीं आप लोगों को भी बचना चाहिए। जो आप लोग वहाँ रहते हैं और मकान मालिक के द्वारा जो कहते हैं वो सुनते हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। और प्रशासन से भी मेरा अपील है कि इस तरह के जो आरोपी है उन पर कठोर से कठोर कार्रवाई किया जाए, क्योंकि देख सकते हैं कि एक साथ में तीन तीन लोग यहाँ पे एडमिट हैं और इन लोगों का है जो कि न्याय अगर नहीं मिलता है तो कहीं ना कहीं ये पुलिस प्रशासन के लिए एक फेलुअर साबित होगा और कहीं ना कहीं सरकार का भी इसमें हस्तक्षेप करना चाहिए। ऐसे जो अपराधी हैं, जो आरोपी हैं, इन लोगों को जल्द से जल्द गिरफ्तार कर कड़ा से कड़ा सज़ा दिया जाना चाहिए। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं, अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर यह वीडियो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अगर आप यह वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें और वीडियो शेयर ज़रूर करें। अपनी प्रतिक्रिया नीचे कमेंट बॉक्स में दें।